नमस्कार प्रिय विद्यार्थीगण, आज के वीडियो में हम लोग पढ़ने पढ़ने वाले हैं hindi vyakaran में शब्द के बारे में आज पढ़ेंगे, शब्द पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो शब्द क्या होते हैं इसके बारे में हम लोग अध्ययन करेंगे। तो चलिए देखते हैं। <clears throat> शब्द शब्द क्या होता है? वर्णों के सार्थक समूह को शब्द कहते हैं। कहने का मतलब वर्णों का सार्थक समूह शब्द होता है। सार्थक का मतलब होता है जिसका कुछ अर्थ होता है, ठीक है। सार्थक का मतलब क्या होता है? सार्थक का मतलब होता है जिसका कुछ अर्थ होता है उसको सार्थक कहा जाता है। तो शब्द होता है वर्णों का सार्थक समूह, वर्णों के सार्थक समूह को शब्द कहते हैं। ये परिभाषा हो जाएगी इसकी। तो शब्द के भेद, शब्द के भेद मुख्यतः दो, पहला है सार्थक, दूसरा निरर्थक। <clears throat> ठीक है, सार्थक और निरर्थक क्या है? सार्थक और निरर्थक शब्द के दो भेद हैं, सार्थक और निरर्थक। सार्थक का मतलब होता है जिसका कुछ अर्थ होता है, जिस शब्द का कोई ना कोई अर्थ होता है उसको सार्थक कहा जाता है। जैसे घर, नगर, मैं, आप, इन सब का कुछ न कुछ अर्थ है, ठीक है। ये बोलने पर मतलब कुछ न कुछ अर्थ इसका निकल रहा है। और निरर्थक का मतलब होता है जिसका कुछ अर्थ नहीं होता है, जिसका अर्थ नहीं होता है उसको निरर्थक कहा जाता है। जैसे धम, फट, तन, इसका कोई अर्थ नहीं हो रहा है, ठीक है, ये निरर्थक हैं। तो जिसका अर्थ नहीं होता है, जिस शब्द का कोई अर्थ नहीं है, कोई मतलब नहीं है, वो निरर्थक हैं। और जिस शब्द का कुछ न कुछ मतलब है, कुछ न कुछ अर्थ है, उसको सार्थक कहते हैं और शब्द कहते हैं, ठीक है। तो आगे चलते हैं। कुछ निरर्थक शब्द भी सार्थक शब्दों के साथ प्रयुक्त होते हैं, ठीक है। कुछ निरर्थक शब्द भी सार्थक शब्दों के साथ प्रयुक्त होते हैं, प्रयोग किए जाते हैं। जैसे रोटी वोटी, रोटी का तो अर्थ है रोटी है, जो खाते हैं ये रोटी है, इसका अर्थ है कुछ। ओटी क्या है? ओटी तो कुछ नहीं है, लेकिन सार्थक शब्दों के साथ प्रयोग होता है, ठीक है। कुछ निरर्थक शब्दों का सार्थक शब्दों के साथ प्रयोग होता है, ठीक है। रोटी वोटी जैसे यहाँ, और काम धाम, खाना वाना, ठीक है। तो सार्थक के साथ निरर्थक भी प्रयोग किए जाते हैं। काम का तो अर्थ है, लेकिन धाम क्या है? कुछ नहीं। खाना तो खाना मतलब जो खाते हैं इसका अर्थ है। वाना क्या है? कुछ नहीं। कहने का मतलब सार्थक शब्दों के साथ निरर्थक शब्दों का भी प्रयोग किया जाता है। इतना हुआ, आगे चलते हैं इसके।
चलिए देखते हैं शब्दों के प्रकार के बारे में। शब्दों के प्रकार के बारे में देख लेते हैं। तो पहला है स्रोत इतिहास या इतिहास या उत्पत्ति के आधार पर शब्द शब्द। दूसरा हो जाएगा रचना या बनावट के आधार पर शब्द। तीसरा हो जाएगा रूपांतर के आधार पर शब्द। और चौथा हो जाएगा अर्थ के आधार पर शब्द। ठीक है, तो शब्द को चार भागों में बांट दिया गया है। स्रोत या उत्पत्ति या इतिहास के आधार पर पहला हो जाएगा, दूसरा रचना या बनावट के आधार पर, तीसरा रूपांतर के आधार पर, चौथा अर्थ के आधार पर। ठीक है, तो ये हुआ। देखते हैं अब इसको। तो सबसे पहले देखते हैं इसको, देखते हैं सबसे पहले स्रोत, इतिहास <clears throat> या उत्पत्ति के आधार पर शब्द को देखते हैं। तो तत्सम पहला हो जाएगा तत्सम इसमें। तो तत्सम क्या होता है? जो शब्द संस्कृत के हैं, ठीक है, संस्कृत शब्द हैं, तत्सम संस्कृत शब्द ही हैं, ठीक है, जो संस्कृत से डायरेक्ट उठा लिए गए हैं और हिंदी में प्रयोग किए जाते हैं उसको तत्सम शब्द कहते हैं। ठीक है, कहने का मतलब संस्कृत ही है। तत्सम जो शब्द हैं संस्कृत का ही शब्द है, वो सभी जो हिंदी में प्रयोग किए जाते हैं संस्कृत ही है। ठीक है, तो तत्सम शब्द का मतलब संस्कृत शब्द होता है, वो संस्कृत का ही है लेकिन हिंदी में भी प्रयोग करते हैं। ठीक है, और तद्भव शब्द होता है संस्कृत से ही परिवर्तित होकर बने शब्द। कहने का मतलब संस्कृत से ही परिवर्तित होकर बने हैं लेकिन अब संस्कृत के नहीं रह गए हैं। ठीक है, इसका परिवर्तन हो गया, बदल करके हिंदी में प्रयोग कर लिए गए हैं। ठीक है, ये संस्कृत नहीं है लेकिन तत्सम जो होता है संस्कृत ही रहता है और ये संस्कृत का रूपांतरित मतलब बदला हुआ रूप, चेंजिंग रूप रहता है। ठीक, आगे चलते हैं। देशज या देसी शब्द। देसी शब्द किसे कहते हैं या देशज शब्द किसे कहते हैं? तो देशज और देसी एक ही है। ठीक है, तो जिन शब्दों का कोई पता नहीं कि किस भाषा के हैं, ठीक है, वो सभी देशज शब्द कहलाते हैं या देसी शब्द कहलाते हैं, जो हम लोग अपने घरों में जिसका प्रयोग करते हैं कुछ शब्दों का, तो हो जाते हैं देशज शब्द। आगे चलते हैं। देशज के बाद विदेशी शब्द या विदेशज शब्द या आगत शब्द भी इसको कहा जाता है। तो अन्य देशों से आए शब्द, जो दूसरे देश से आए हैं और प्रयोग किए जाते हैं, वो सभी क्या हैं? विदेशज शब्द हैं। अंग्रेजी भी विदेशज शब्द है। ठीक है, विदेश से मतलब दूसरे देश का है। कहने का मतलब दूसरे देश के जो भी शब्द इसमें आए हुए हैं हिंदी में, सभी विदेशज शब्द कहे जाएंगे। आगे चलते हैं।
अब दूसरा देखते हैं, पहला तो हो गया, अब दूसरा रचना या बनावट के आधार पर। बनावट के आधार पर मतलब जो बनाए जा सकते हों, ठीक है। तो रचना या बनावट के आधार पर शब्द तीन होते हैं, तीन प्रकार के होते हैं, रूढ़, यौगिक और योग रूढ़, ठीक है। तो रूढ़ शब्द वो शब्द होता है जिन शब्दों का खंड नहीं किया जा सकता है, जिन शब्दों का सार्थक खंड न हो सके, ठीक है, तोड़ने पर कोई अर्थ न निकले। जैसे चावल ले लीजिए, चावल को तोड़ा नहीं जा सकता। अगर चावल दो भागों में तोड़ेंगे तोड़ेंगे, चा का मतलब कुछ नहीं, वल का मतलब कुछ नहीं, तो दोनों टूट तोड़ने के बाद निरर्थक हो जा रहे हैं, तो ये क्या हो जाएंगे, रूढ़ शब्द इसको कहेंगे, ठीक है। जैसे घर, दिन, इनको तोड़ तोड़ा नहीं जा सकता है, तो इसको रूढ़ शब्द कहा जाता है। और यौगिक शब्द किसे कहते हैं, तो यौगिक शब्द देखिए किसे कहते हैं, दो या दो से अधिक शब्दों के मेल से बने शब्द को यौगिक शब्द कहा जाता है, ठीक है। दो अथवा दो से अधिक शब्दों के मेल से जो शब्द बनता है उसी को क्या कहते हैं, यौगिक शब्द कहते हैं। तो यौगिक शब्दों की रचना तीन प्रकार से हो सकती है। तो कैसे, उपसर्ग से हो सकती है, प्रत्यय से हो सकती है और सम <clears throat> तीन रूपों से बनाए जा सकते हैं, उपसर्ग से, प्रत्यय से, समास से यौगिक शब्द बनते हैं। तो ये हो गया। अब योग रूढ़ को देखते हैं। तो योग रूढ़ किसे कहते हैं, देखिए यौगिक होते हुए किसी विशेष अर्थ को प्रकट करते हैं। जो शब्द यौगिक तो होते हैं लेकिन वो किसी और अर्थ की ओर संकेत करते हैं, दूसरा अर्थ बताते हैं, ठीक है, अन्य अर्थ निकलता है इसका, तो इसको योग रूढ़ कहते हैं। जैसे देखिए जलज, ये यहाँ ये देखिए यौगिक शब्द ये होते हैं जो उपसर्ग से बनते हैं, प्रत्यय से बनते हैं, समास से बनते हैं। जैसे सामाजिक, विद्या, धनालय, विद्या, विद्या का घर और ये सामाजिक, ये हो गया यौगिक शब्द। योग रूढ़ में ये सभी आ जाएंगे जो जलज हैं, लंबोदर, दशानन, पीताम्बर, तो इनका <clears throat> मतलब अलग अर्थ निकलता है। जैसे जलज, जलज का मतलब होता है <clears throat> जल में उत्पन्न होने वाला। तो जल में उत्पन्न तो बहुत सारे चीज़ होते हैं, लेकिन यहाँ जलज का मतलब हो जाएगा कमल, लंबोदर, लंबोदर का मतलब यहाँ अर्थ निकल रहा है, दूसरा अर्थ निकल रहा है गणेश, ठीक है। दशानन, दशानन का अर्थ निकल रहा है रावण। इसी तरह से होता है सभी। योग रूढ़ में कहने का मतलब अलग अर्थ निकलता है, शब्द से अलग हो जाता, मतलब अर्थ जो निकलता है वो शब्द नहीं, दूसरा अर्थ निकल जाता है, कोई अलग शब्द बन जाता है, ठीक है। तो ये हो गया योग रूढ़। अब इसके आगे चलते हैं। तीसरा आप देखते हैं रूपांतर के आधार पर। रूपांतर करने मतलब रूप में अंतर, रूप में परिवर्तन, रूप परिवर्तन करके। तो रूपांतर के आधार पर दो होते हैं, विकारी और अविकारी। विकारी का मतलब होता है जिसमें विकार मतलब परिवर्तन जिसमें होता है। अविकारी का मतलब जिसमें परिवर्तन नहीं होता है, ठीक है ना। लिंग वचन कारक के आधार पर मूल शब्द का रूपांतर करने मतलब लिंग वचन व कारक के आधार पर जिसमें परिवर्तन होता है वो होता है विकारी शब्द। और लिंग वचन कारक के आधार पर जिसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है उसको कहा जाता है अविकारी शब्द, ठीक है। इतना हो गया। तो विकारी शब्द कौन कौन से होते हैं? संज्ञा होता है, सर्वनाम होता है, विशेषण होता है और क्रिया होता है। ये सभी हैं विकारी, मतलब इसमें परिवर्तन किए जा सकते हैं। और अविकारी होते हैं सभी अव्यय। अव्यय का मतलब जिसमें परिवर्तन नहीं होता है वो अव्यय होते हैं, ठीक है। तो ये हो गया। आगे चलते हैं। चौथा है अर्थ के आधार पर। <clears throat> अर्थ के आधार पर भी होते हैं चार, एकार्थी, अनेकार्थी, समानार्थी, विपरीतार्थी। तो एकार्थी में जिन शब्दों के केवल एक अर्थ हों एकार्थी शब्द कहे जाएंगे, ठीक है। कहने का मतलब व्यक्तिवाचक संज्ञा, व्यक्तिवाचक संज्ञा के शब्द इसी कोट के हैं, ठीक है। व्यक्तिवाचक संज्ञा एकार्थी शब्द होते हैं, जैसे गंगा, पटना, जर्मन, ये सभी एकार्थी हैं, इसका एक ही अर्थ है, दूस-, दूसरा अर्थ नहीं है। अनेकार्थी मतलब जिसका अनेक अर्थ हो, एक से अधिक अर्थ हो जिसका, ठीक है। जैसे हार, हार का तो एक अर्थ होता है गले में जो पहना जाता है हार, और एक हार का मतलब होता है पराजय, मतलब कोई, कोई हार गया जैसे, तो ये होता है, दो अर्थ होता है, एक तो पहनने वाला हार, एक हार मतलब पराजय।
इसी तरह से और भी हो जाएंगे, ठीक है। कहने का मतलब अनेकार्थी में एक शब्द का एक से अधिक अर्थ होता है। <clears throat> और समानार्थी देखिए, समानार्थी को पर्यायवाची भी कहा जाता है। कहने का मतलब समान अर्थ, अपने समान अर्थ जो देते हैं वो होते हैं समानार्थी शब्द। जैसे सूर्य, कहने का समानार्थी का मतलब होता है एक ही चीज़ का मतलब एक चीज़ को कितने नामों से जाना जाता है, इसी को समानार्थी कहा जाता है, ठीक है। जैसे सूर्य का, का क्या क्या नाम है, सूर्य, सूर्य को और क्या कह सकते हैं, दिनकर, दिवाकर, भानु, भास्कर, रवि, ये सब सूर्य का नाम है। तो ये सभी सूर्य के पर्याय, पर्यायवाची हो जाएंगे, ठीक है। तो समानार्थी या पर्यायवाची इसको कहते हैं। विपरीतार्थी यानी विलोम शब्द, विलोम का मतलब उल्टा, कहने का मतलब विपरीत अर्थ का बोध कराने वाले शब्द विपरीतार्थी शब्द कहलाते हैं। जैसे जय का विपरीत हो जाएगा पराजय, दिन का विपरीत रात हो जाएगा, कहने का मतलब उल्टा, विपरीत। तो ये हो गया। आगे चलते हैं। तो बस शब्द के बारे में इतना ही था, इसके आगे किसी और वीडियो में देखेंगे। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इस तरह के और भी वीडियो देखने के लिए। हम मिलते हैं आप सभी से फिर किसी नेक्स्ट टॉपिक पर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।